हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Roj kya karu में। दर्शकों, guruwar ke din यदि आप अपने घर में पूजनीय पंडित जी कहते हैं मात्र दो कार्य करते हैं तो आपके घर में कभी संपदा की कमी नहीं होगी, आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी, आपके व्यापार में वृद्धि होगी। दर्शकों, गुरुवार का दिन आपके लिए बहुत ही खास होता है। जिस घर में भगवान बृहस्पति देव का आशीर्वाद बना रहता है, जिस घर में guruwar ke din ये दो कार्य होते हैं, उनके घर में माता लक्ष्मी अस्थायी रूप से वास करती हैं और कभी भी संपदा की कमी नहीं होती है। guruwar ke din दर्शकों बहुत ही खास और विशेष होता है। यदि आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो guruwar ke din आप बृहस्पति देव की पूजन करें, गुरुवार का व्रत करें और इस दिन आपको पीले वस्त्र धारण कर, करने चाहिए और पीले फलों से भगवान बृहस्पति देव जी का पूजन करें। जो भी व्यक्ति धन संपदा, यदि आप बहुत कंगाल हैं, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, माँ लक्ष्मी की कृपा नहीं बन पा रही, तो आप गुरुवार का व्रत प्रारंभ कर दीजिएगा। व्रत नहीं कर सकते तो सुबह के वक्त आप पूजन करें, guruvar ki katha पढ़ें और एक घी का दीप लगाएं। आपके आसपास यदि केले का वृक्ष है तो केले के वृक्ष में एक घी का दीप लगाएं और एक लोटा जल समर्पित करें। अब दर्शकों, guruwar ke din आपको करना क्या है? guruwar ke din आप पीले वस्त्रों को धारण करिएगा और अपने घर में भूल कर भी आप दो से तीन कार्य मत करें। जैसे आपको guruwar ke din अपने घर में पोछा नहीं लगाना चाहिए। guruwar ke din आपको तेल का प्रयोग, जैसे सरसों का तेल बहुत से मनुष्य ऐसे हैं जो शरीर में लगाते हैं, तो आपको guruwar ke din सरसों का तेल भूल कर भी आप, आपको नहीं लगाना चाहिए। इस बात का आप ध्यान रखें। घर की जो भी स्त्रियां हैं, महिलाएं हैं, इस दिन उन्हें केस यानी कि अपने बालों को नहीं धोना चाहिए। और यदि आप guruwar ke din एक छोटा सा उपाय आंवले के वृक्ष की जड़ में कर लेते हैं तो आपके घर में अपार धन संपदा भरी रहेगी। पूजनीय पंडित जी कहते हैं आपको मात्र थोड़ी सी हल्दी, एक चुटकी हल्दी लीजिएगा, ज़्यादा नहीं, एक चुटकी हल्दी आपके आसपास जो भी आंवले का वृक्ष हो उस आंवले के वृक्ष की जड़ में आप एक चुटकी हल्दी समर्पित करें। हल्दी समर्पित करने के बाद दर्शकों, आप एक पात्र में जल लेके जाइएगा और उस जल को जहां आप आंवले के जड़ में जो हल्दी आप समर्पित किए हैं आंवले के जड़ में, वहां पर आपको जल समर्पित कर देना है। जल समर्पित करते समय ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पे किसका नाम लेना है, तो हरि हर महादेव का। हरि से हो जाता है भगवान नारायण, भगवान विष्णु और महादेव से महादेव। तो जब आप महादेव और हरि का ध्यान करके कोई उपाय करते हैं पूर्व दिशा में मुख करके, तो आपके घर में कभी संपदा की कमी नहीं होगी, आपके व्यापार में वृद्धि होगी। तो आप इस उपाय को ज़रूर करें। और जो भी भाई बहन चैनल पे पहली बार आए हैं, आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट में हरि हर महादेव ज़रूर लिखें।